हेलो बच्चों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है और आज Uttarakhand primary teachers vacancy में मैं शपथ पत्र की बात कर रहा हूँ। तो काफ़ी बच्चे क्या कर रहे हैं, काफ़ी लोग क्या कर रहे हैं, इसमें गलतियाँ कर रहे हैं। गलती क्या कर रहे हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ कि कुछ लोग जो हैं उसको लिखने का सम, या शपथ पत्र बनाने का जो है उसमें काफ़ी ज़्यादा जो है डाउट में है, वेगनेस ज़्यादा है मतलब बच्चों में कि कहाँ कहाँ लगना है, कैसे लगना है, कहाँ पे बनना है, कैसे बनना है, ये तो है ही। और ऊपर से कुछ बच्चे जो हैं वो डिस्ट्रिक्ट के बाहर हैं अपनी या उत्तराखंड से बाहर हैं, तो उनके लिए भी मतलब कि किस तरीके से करें हम, तो सबके ऊपर हम बात करेंगे कि वो किस तरीके से इसके लिए बना सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों, मैंने पहले ही आपको बताया था ये शपथ पत्र जो है वो इस तरीके का प्रारूप होता है, ये ई स्टैम्प होता है एक तरह का, ठीक है, ई स्टैम्प होता है। और मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले तो पैसों की बात कर लेते हैं, कितने पैसों का बनता है। जहाँ पे भी कचहरी है आपकी, ठीक है ना, जहाँ पे भी जिस भी ज़िले में आप इस समय हो वहाँ पे एक कचहरी होगी आपकी। तो जहाँ पे भी कचहरी है वहाँ पे जो है टाइप करने वाले बैठे रहते हैं, वो टाइपिस्ट जो होते हैं वो, ठीक है ना, एक टाइपराइटर लेकर। तो आप उनके पास जाना और आपको बोलना शपथ पत्र बनाना है। शपथ पत्र नहीं समझेंगे तो आप उनको स्टैम्प बोलना है, एक स्टैम्प, ई स्टैम्प जो है वो बनाना है। और उनके अंदर जो लिखना है वो मैं आपको पूरा बताऊंगा, बाद में बताऊंगा, पहले तो मैं आपके डाउट क्लियर कर देता हूँ। कितने कितने रुपए का होगा ये, पचास से सौ रुपये तक वेरी करता है। अगर आप देहरादून में रहते हो या अगर आप चंपावत में रहते हो या अगर आप नैनीताल में रहते हो तो ये अस्सी से सौ रुपये के बीच में है, ठीक है। यहाँ पे बाकी पे ये वेरी कर सकता है, पचास से सौ भी कर सकता है, ठीक है। तो आप सौ रुपये तो मान के चलिए आप अपने पास लेके जाओगे इसको बनाने के लिए, ठीक है। अस्सी रुपये लगेंगे आपके अगर आप देहरादून में हो या नैनीताल में हो तो, ठीक है, इनमें से कोई भी जगह पे हो तो। ये तो इसका पूरा का पूरा प्रारूप होता है। बात होती है कि प्रारूप को मैं पूरा का पूरा आपको दिखाऊंगा। बात होती है कि ये भर कौन-कौन सकता है या बना कैसे सकते हैं इसको। तो काफ़ी बच्चे क्या कर रहे हैं, गलती कर रहे हैं, ये कह रहे हैं कि हम उत्तराखंड के बाहर हैं, है ना, और हम उत्तराखंड के बाहर हैं, हम उत्तराखंड के अंदर जो है वो या किसी काम से जा रखे हैं और नहीं आ पा रहे हैं अभी, और तीन चार दिन लग जाएंगे आने में या थोड़ा सा टाइम लग जाएगा आने में, तो हम क्या करें, शपथ पत्र बनाएं ना बनाएं, बिना बनाए भेज दे क्या। तो पहली बात तो ये है, आपको खुद जाके बनाने की ज़रूरत नहीं है। आपकी इन्फॉर्मेशन अगर किसी के पास है, आपके भाई के पास में, किसी के भी पास में, जान पहचान वाले के, तो आप उनको प्रारूप दे दीजिए, वो आपका बनवा देंगे। आपके चाहिए बस सिग्नेचर उस पर, ठीक है। तो आप किसी भी तरीके से form भेजने से पहले उस पर सिग्नेचर कर देना बस। अगर आप सिग्नेचर कर सकते हो तो आपका काम हो जाएगा। तो आपको करना क्या है, किसी को भी भेज देना है और वो पूरा का पूरा कर देगा। अब बात आती है शपथ पत्र दिखता कैसे है, तो लिखवाना क्या है। ये पहला वाला पेज जो है ना वो तो सेम ही रहेगा। इसमें जो फीस मैं बता रहा हूँ वो अस्सी से सौ रुपये के बीच के बता रहा हूँ आपके लिए, ये मैक्सिमम है, इससे ज़्यादा नहीं देना है आपको।
आपको कहना क्या है कि यहाँ पे जो है आपका सबसे पहले तो परचेज बाय में नाम आएगा, जो भी आपका नाम होगा। फर्स्ट पार्टी में भी आपका ही नाम आएगा और इसके कंसिडरेशन प्राइस जो होती है वो ज़ीरो होती है, यानी आपका जो है जो पैसा लग रहा है वो खाली टाइपिस्ट ले रहा है और स्टैम्प के पैसे ले रहा है, बाकी किसी चीज़ के पैसे नहीं ले रहा है। स्टैम्प जो है उसकी स्टैम्प ड्यूटी जो लगती है वो लगती है आपकी दस रुपये की, ये ठीक है। सेकंड पार्टी में आप किसी का भी नाम नहीं लिखवाओगे, एन ए रहेगा, ठीक है, नॉट एप्लीकेबल, ठीक है। स्टैम्प ड्यूटी जो है पेड बाय वो ये खुद ही अपनी मर्ज़ी से लिखेंगे वो, मतलब जिसका भी नाम होगा वहाँ पे जिसके सिग्नेचर होते हैं स्टैम्प ड्यूटी में उसी का ही आपका नाम वो लिखवाएंगे, खुद ही करवा देंगे। वो पहला पेज जो है वो आपका खुद ही तैयार करवाएंगे, दूसरे पेज में आपसे पूछेंगे क्या क्या लिखवाना है, ठीक है। तो आ, ये जो है ये पहले पेज पे जो है ऐसी नोटरी लगा देंगे वो, और आपको बस कुछ नहीं करना, आपको सिग्नेचर करने के लिए बोलेंगे वो, और इस पेज पे नहीं, नहीं बोलेंगे वो, दूसरे पेज पे बोलेंगे, आपको सिग्नेचर करना है और आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो एक चीज़ ये है कि कुछ बच्चों का डाउट है कि चंपावत में ही लगाना है क्या या कहीं और भी लगाना है। काफ़ी बच्चे कह रहे हैं कि सब में लगा दें क्या, तो नहीं, आपको सिर्फ चंपावत में ही मांगा है। तो अभी के लिए, मतलब अभी की मैं बात कर रहा हूँ, आज की डेट में पाँच तारीख बारहवां महीना 2020 तक सिर्फ चंपावत में ही मांगी है, और इससे पहले जितनी भी जो आई हैं विज्ञप्तियाँ अभी नहीं मांगा है उसमें, ठीक है। शपथ पत्र के बारे में कुछ ऐसा नहीं बोला गया, तो चंपावत में बोला है तो खाली चंपावत में ही लगाइए आप, बाकी किसी में मत लगाइए, ठीक है। तो इसका दूसरा पेज जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट है, वही आपको ध्यान में रखना है कि आपको लिखवाना क्या है। पहला पेज तो वो बना के दे देंगे, दूसरे पेज में जो आपको टाइप करवाना है मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए दूसरा पद जो है ये है, पेज जो है वो ये है, शपथ पत्र जो है ये है आपका, जो आपका असली है। आपको करना क्या है, यहाँ पे लिखना है समक्ष श्रीमान जिला शिक्षा अधिकारी महोदय, प्राथमिक शिक्षा शिक्षक, ठीक है, प्राथमिक शिक्षक चंपावत यहाँ पे नाम लिखना है, क्योंकि सिर्फ चंपावत की बात हो रही है अभी, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा लिखवा के चंपावत यहाँ पे लिखवाना है आपको। और नीचे क्या होगा, नीचे आपका होगा शपथ पत्र और से फिर आपका यहाँ पे नाम आएगा। क्या आएगा, आपका नाम आएगा पूरा का पूरा, जैसे भी टेंथ की मार्कशीट में आपका नाम है। फिर आएगा इसमें आपका, आप किसके पुत्र हैं या आप किसकी पत्नी हैं, ठीक है, तो यहाँ पे आपके उनका नाम आएगा, पुत्र श्री देवेंद्र प्रसाद या कुछ भी जो भी, ठीक है ना। निवासी कहाँ के हो आप, तो पूरा एड्रेस आपको देना है, ठीक है। पूरा एड्रेस देने के बाद में यहाँ पे पूरा का पूरा एड्रेस जब दे दोगे तो यहाँ पे एक उत्तराखंड लिखने के बाद में वो यहाँ पे आपके सिग्नेचर की जगह छोड़ेंगे, ठीक है। इसके बाद क्या होगा कि आपको दो पॉइंट जो हैं वो लिखवाने पड़ेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पहला पॉइंट वो खुद ही लिख के दे देते हैं, दूसरा आपको बताना है उनको कि आपको क्या लिखवाना है। पहला क्या है कि आपको ये लिखवाना है कि यह कि शपथकर्ता का उपरोक्त नाम व पता सत्य एवं सही है तथा शपथकर्ता निम्न वर्णित तथ्यों से भली भांति परिचित है, ठीक है। ये तो वो खुद ही लिख देंगे आपके लिए।
दूसरा जो पॉइंट है वो आपको, आप चाहें तो इसकी स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, वो है यह कि शपथकर्ता Uttarakhand के किसी भी राज्य, राजकीय प्राथमिक विद्यालय यानी राज्य के अंतर्गत जो आता है, राज्यांतर्गत सहायक अध्यापक के पद पर जो है वो कार्यरत नहीं है। ये आपको लिखवाना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आप अगर नहीं लिखवाओगे तो ये किसी काम का नहीं रहेगा। उसके बाद जो है ये शपथकर्ता के दोबारा से यहाँ पे सिग्नेचर के लिए जगह छोड़ेंगे और यहाँ पे सत्यापन में आपको लिख देंगे, मैं उपरोक्त शपथकर्ता, ये एक बारह दो हज़ार बीस को मान लेते बना रखा है, दिनांक एक बारह दो हज़ार बीस को स्थान जहाँ से बनाया है वहाँ पे उनका नाम लिख देंगे। देहरादून में पुष्टि करता हूँ कि उपरोक्त शपथ पत्र की चरण संख्या एक से दो, यानी जो दो पॉइंट लिखवाए हैं आपने, सिर्फ उनकी बात हो रही है, तक के लेख मेरे निजी ज्ञान में सत्य एवं सही हैं, इसमें से कोई भी तथ्य छुपाया नहीं गया है। तो ये आपको लिखवाने के बाद, ये सत्यापन करने के बाद में लास्ट में लगेगी नोटरी और यहाँ पे होंगे आपके साइन। तो जिनका ये है उनके साइन हो रखे हैं, ठीक है। साइन होने के बाद में ये आपका काम पूरा हो जाएगा। तो ये आपको डॉक्यूमेंट के साथ में, ठीक है, संलग्नों की संख्या के साथ में गिन के उसके अंदर ही आपको डालना है, ठीक है ना। और ये पूरा का पूरा काम आपका फिर ख़त्म हो जाएगा। तो ये है पूरा का पूरा शपथ पत्र। और बात जो आ रही है सिर्फ चंपावत में अभी के लिए है, ठीक है ना, बाकी किसी में नहीं है, आप कंफ्यूज बिल्कुल मत होइए। और आप अगर Uttarakhand से बाहर भी हैं या कोई और भी डाउट तुम्हारे को लगता है कि है, तो आप उसका भी जो है मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। तो मैं पूरा का पूरा आपको बताने की कोशिश करूँगा जितना भी हो सकता है, ठीक है। तो आ, आज के लिए इतना ही। अगर किसी आ, आपको लगता है कि आपका कोई और दोस्त भी इसको भर रहा है तो आप उसको शेयर करिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि लोगों में जो है आ, ये वैगनेस जो है या ये जो आ, हम कह सकते हैं इसके बारे में जो भी कन्फ्यूज़न है वो ख़त्म हो जाए, ठीक है। तो धन्यवाद, थैंक यू.